आपदा प्रबंधन में एक टर्मोलॉजी है placebo effect. अब पहले इसको समझिए कि प्लेसेबो का मतलब होता क्या है एक्चुअली में। इसका लिटरल मीनिंग ये है कि फेक। जैसे मान लीजिए कि आपको महसूस हो रहा है कि दर्द हो रहा है, लेकिन डॉक्टर को लगता है कि नहीं, दर्द नहीं है, तो आप उसको इंसिस्ट करेंगे कि जी मुझे आप पेन किलर दे दीजिए। तो वो क्या करता है कि इन एक्चुअली पेन किलर के जगह आपको एक ऐसे ही जो जिसको हम लोग गांव में बोलते हैं कि पानी, वो डिस्टिल्ड वाटर वाली जो शीशी रहती है, वही केवल लगा देता है और आप ठीक हो जाते हैं। तो क्या हुआ कि आपको इस आप आप साइकोलॉजिकली आपने दवाई ले लिया और मुझे ठीक, तो प्लेसेबो का बड़ा मेडिकल साइंस में Disaster Management में बड़ा ही पॉजिटिव प्रभाव रहा है। अच्छा, एक एग्जाम्पल और समझिए, ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से भी आपको बताता हूँ कि अगर आप न, पानी में गिर जाइए, आपको पता नहीं है कि पानी कितना है और पानी में गिर जाइए, तो कई बार देखा गया है कि कमर भर पानी में भी आप डूब जाते हैं, क्योंकि आप घबरा जाते हैं, आप खड़ा ही नहीं हो पाते हैं, तो आप में इतना डर हो जाता है और कई बार डेथ भी हो गया है कमर भर पानी में ही। अगर आप अपने पैर पे खड़ा भी हो जाएं तो पानी से ऊपर निकल आएंगे, लेकिन आप नहीं हो पाते हैं। ये साइकोलॉजिकल इफेक्ट है। एक उदाहरण मैं और बताता हूँ। यूपी के शाहगंज में एक बारात आई और दूल्हा जो था वो, वो बैठा हुआ था, क्योंकि ज़मीन पे ही बैठते हैं वहाँ, तो दरी बिछा करके उस पर गद्दा डाल करके बैठा हुआ था। और बैठने के बाद सब कुछ हो गया, शादी वादी सब कुछ हो गया। जब वो टेंट खुलने लगा तो दूल्हे के गद्दे के नीचे से एक मरा हुआ करैत सांप निकला और दूल्हे को किसी ने बताया कि जहां तुम बैठे हुए थे वहां एक करैत सांप मरा हुआ था। इस इफेक्ट से दूल्हा बहुत घबरा गया और उसकी सांस वांस रुकने लगी और उसकी डेथ हो गई। तो अब जो मैं समझाना चाहता था, शायद वो मैसेज समझ गए होंगे आप कि placebo effect से आप ज़्यादा घबरा रहे हैं। ऐसा नहीं था कि पहले सर्दी खांसी बुखार मलेरिया नहीं होता होगा, पहले भी होता था और आपके घर, आपने अपने घरों में भी देखा होगा। तो ये सर्दी खांसी मलेरिया में सांस फूलना तो मुझे लगता है कि ज़रूर होता होगा, मैं नहीं कह रहा, लेकिन इतना होना ये पक्का placebo effect है। और आप साइकोलॉजिकली इतना वीक हो जा रहे हैं, इतना घबरा जा रहे हैं कि आपको दिक्कत हो रही है। एक उदाहरण और लीजिए। अभी अभी एक बस इसी डेट शायद चौदह पंद्रह अप्रैल था को जा रही थी एमपी में। तो उसको अभी ऐसा प्रोसेस है कि भाई कोई भी ट्रेवल कर रहा है तो उसको रोक करके उन सब लोगों का हम लोग कोरोना टेस्ट करें। तो उस बस में पचास पैसेंजर और एक ड्राइवर था, ऑब्वियसली फिफ्टी वन लोग थे। उसको रोका तो उसमें चार और टेस्ट किया तो चार पांच लोग पॉजिटिव निकल आए। उसका प्रोसेस ये होता है कि टेस्ट करके कहते भाई जाइए आप और हम आपको बता देंगे। सब लोग चले गए, उसमें पांच लोग ये पॉजिटिव निकल करके आए। तो बाकी लोगों को जब ये बात, घर चले गए थे, वो आराम से रह रहे थे, मौज कर रहे थे, जब घर चले गए, जब उनको पता लगा कि अच्छा मैं बस में जिसमें आ रहा था उसमें से पांच लोग कोरोना पॉजिटिव थे और हमारे साथ ही ट्रेवल कर रहे थे, तो उनको चक उसमें से कुछ को चक्कर आने लगा, कुछ इतना घबरा गए कि उनकी उनको ऑक्सीजन लगाने की जरूरत पड़ गई। आ, शायद अब आ, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप समझ रहे हैं। तो इस घबराहट से बचिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, बीमारी है और जो भी सिस्टम अवेलेबल है वो हंड्रेड परसेंट इस समय तो मैं तो कह रहा हूँ कि हंड्रेड नहीं वन हंड्रेड टेन परसेंट उसका यूज हो रहा है और जो नहीं है वो बनाया जाएगा। लेकिन आप घबरा करके अपना नुकसान मत करिए, इस Placebo effect से बचिए। मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, इस सर्दी खांसी बुखार मलेरिया इससे कुछ भी नहीं होना, आप ठीक हो जाएंगे। लेकिन अगर आप घबराएंगे तो उसका बड़ा मुश्किल है, उसका इलाज नहीं होना है। तो कुछ नहीं होना है। अगर कोई दिक्कत होता है तो हम लोग बात करने के लिए तैयार हैं। आप और जो हर संभव मदद है आप बताएं, करेंगे। Thank you, all the best, may God bless you.